जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Quicker Study में। आशा करता हूं कि आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों, जो आज का हमारा यह सेशन है वो काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। आपको मालूम है दोस्तों, यहाँ पर तो रोज़ ही अगर हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो दोस्तों कुछ ना कुछ उसका महत्व होता है और वो एग्ज़ाम की तुलना में काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। ठीक है, तो जो आज का हमारा वीडियो है दोस्तों, उसमें हमने आगामी 15 जनवरी 2023 को जो आर्मी जीडी का एग्ज़ाम हो रखा है उससे जीके और जीएस के क्वेश्चन लिए गए हैं यहाँ पर। ठीक है, वो हम आपके सामने सॉल्व करेंगे। काफ़ी इजी क्वेश्चन पेपर था। तो हम चलते हैं अपने सेशन की ओर दोस्तों। तो सेशन की ओर प्रस्थान करने से पहले Quicker Study की ओर से मोटिवेशनल थॉट। ये ज़िंदगी हंसी है, इससे प्यार करो। ये ज़िंदगी हंसी है, इससे प्यार करो। अभी है रात तो सुबह का इंतज़ार करो। वो पल भी आएगा जिसकी ख्वाहिश है आपको, वो पल भी आएगा दोस्तों जिसकी ख्वाहिश है आपको। रब पर रखो भरोसा और वक्त पर एतबार करो। तो दोस्तों, वक्त सबसे बड़ी चीज़ है। ठीक है, वक्त का इंतज़ार करो, वक्त से पहले कोई भी चीज़ नहीं मिलती। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, देखिए, जो 15 जनवरी 2023 को आर्मी जीडी में आ रखा है। दिल्ली कौन सी नदी के तट पर है? Option number A Yamuna, Ganga, Godavari या सिप्रा। तो दोस्तों देखिए, जो हमारा दिल्ली है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, यमुना नदी के तट पर है। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों, देखिए यमुना नदी के किनारे कौन कौन से शहर बसे हैं, <clears throat> तो आपका पहला है दिल्ली, दिल्ली, ठीक है, और दूसरा है आपका आगरा। आप नोट करते जाइएगा, आपका पहला दिल्ली और दूसरा हो गया आपका दोस्तों आगरा, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं तीसरा, तो देखिए दोस्तों मथुरा भी आपका यमुना के तट पर है। और आपका इलाहाबाद अगर आता है दोस्तों, काफ़ी पूछा जाता है, इलाहाबाद भी आपका यमुना के किनारे है। और आपका दोस्तों देखिए नोएडा की बात आती है, वो भी आपका यमुना के किनारे बसा है, ठीक है। और इटावा है, वो भी आपके यमुना के तट पर बसा है, ठीक है। तो ये बात आती है दोस्तों यमुना की, आपने नोट किया होगा, मैं आपको पुनः रिपीट करता हूँ। देखिए यमुना के किनारे दोस्तों दिल्ली, आगरा, मथुरा और इलाहाबाद जो प्रमुख शहर हैं ये आपके यमुना के किनारे बसे हैं। और अधिकांश क्वेश्चन दोस्तों अगर यमुना नदी के किनारे की बात आएगी तो आपके दिल्ली, आगरा, मथुरा, इलाहाबाद इनमें से ही आपके शहर दिए जाते हैं, ठीक है।
ये आप ध्यान में रखना। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों देखिए गंगा गंगा नदी की बात करते हैं तो गंगा के किनारे दोस्तों देखिए पटना, आपका पटना गंगा गंगा के किनारे बसा है। आपका वाराणसी दोस्तों, आपका वाराणसी भी किसके किनारे बसा है? गंगा के किनारे दोस्तों। और आपका हर की पौड़ी यानी कि हरिद्वार, ये भी आपके गंगा के किनारे बसा है। और दोस्तों कानपुर देखिए, कानपुर भी गंगा के किनारे बसा है। कन्नौज आपकी ये भी गंगा के किनारे बसा है। और आपका प्रयागराज, ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप रट लीजिएगा, क्योंकि अगर आप आप पिछले क्वेश्चन पेपर उठा के देख लो, अगर क्वेश्चन आपका कि नदियों के किनारे बसे शहर पर आता है तो आपके यही पूछे जाते हैं, इससे बाहर कहीं नहीं आता है। आप चाहे आर्मी जीडी का दो, आप चाहे एनए का दो, आप चाहे टेक्निकल का दो या ट्रेडमैन का दो, ठीक है दोस्तों। और अगर आपका देखिए तीसरा ऑप्शन है हमारा गोदावरी। अगर हम दोस्तों देखिए गोदावरी की बात करते हैं तो गोदावरी के जो महत्वपूर्ण है तो नासिक याद रख रखिएगा आप, नासिक किसके किनारे बसा है? गोदावरी के। और सर्वाधिक अगर अंगूर भी है तो अंगूर यहाँ नासिक में ही पाए जाते हैं, उत्पादन होता है। और तीसरा दोस्तों देखिए सिपरा, सिपरा के किनारे दोस्तों महत्वपूर्ण है उज्जैन। अगर क्वेश्चन पूछता है कि उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है तो आपका आंसर होगा सिपरा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट होगा। दिल्ली कौन से नदी के तट पर है तो यमुना, और बाकी आपका एडिशनल नॉलेज होगी, ये भी आप जरूर याद रखिएगा। और हमारा दूसरा क्वेश्चन है <clears throat> एनडीए का मुख्यालय कहाँ पर है? देखिए दोस्तों कितने लॉलन टॉप क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी है, लेवल इससे बाहर नहीं आता है। चाहे आपका यहाँ पर एनडीए की बात कर रहा है तो कहीं आपका आईएमए की बात कर लेगा, और अगर आपका गंगा पूछा है तो पता चला कल के दिन गोदावरी पूछता है या सरयू पूछ देता है। लेवल वही रहता है, बस क्वेश्चन थोड़ा बहुत आगे ऊपर नीचे हो जाते हैं। तो अभी हमारा क्वेश्चन है एनडीए का मुख्यालय कहाँ पर है? Option number A Dehradun, option number B Delhi, option number C Khadakwasla, या इनमें से कोई नहीं। तो सभी को मालूम होगा दोस्तों एनडीए यानी कि नेशनल डिफेंस एकेडमी, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? आपका खड़गवासना में। और अधिकांश बच्चे ये कंफ्यूजिंग होते हैं कि एनडीए का मुख्यालय कहाँ पर है और आईएमए का मुख्यालय कहाँ पर है। तो दोस्तों जो एनडीए का मुख्यालय है वो आपका खड़गवासना में है और आपका देहरा देहरादून में आपका आईएमए। ठीक है, अगर आईएमए की बात होती है तो आपका आंसर होगा देहरादून। तो हम चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर।
हमने पहले पोर्शन में आपका जी के ले रखा है, स्टैटिक जी के मान लो। <clears throat> और तीसरा आपका क्वेश्चन देखिए, चीन की मुद्रा का नाम। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप कोई सा भी क्वेश्चन पेपर उठा के देख लो, कुछ टॉपिक तो ऐसे हैं वहाँ से हर बार हर साल आपके वही सवाल पूछे जाते हैं। जैसे कि आपकी राजधानी हो गया, नदी के किनारे शहर हो गया आपका, और मुद्राएं हो गया दोस्तों, ठीक है। कुछ क्वेश्चन हैं ऐसे हैं जो मतलब बाहर जाते ही नहीं हैं। और मैं आपको दोस्तों आशा दिलाता हूँ, जो भी स्टूडेंट Quicker Study की क्लास से पढ़ता है, इससे बाहर कहीं नहीं गया होगा। आपका दोस्तों देखिए, ना ही आपका ये पेड कोर्स है, ना ही हम आपसे पैसे ले रहे हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, आप बढ़िया करके पढ़िए और जो भी आपके दोस्तों लोग पढ़ने वाले हैं उनको इन्फॉर्मेशन दीजिए कि Quicker Study नाम का भी एक चैनल है, वहाँ भी एक भैया पढ़ाते हैं, बस हो गया, हमारे लिए वही काफ़ी है दोस्तों। और ना ही हम आपसे कह रहे हैं कि लाइक करो, सब्सक्राइब करो। अगर आपको लगेगा कि हाँ हमारे लिए हेल्पफुल है तो आप खुद लाइक सब्सक्राइब करोगे, कहने से क्या होता है। बस हमारा एक ही उद्देश्य है दोस्तों Quicker Study का कि आप लोगों के काम आना चाहिए। हमें लगता है कि दोस्तों जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है तो हम वही क्वेश्चन डालते हैं, उससे बाहर नहीं डालते हैं। तो हम आते हैं टॉपिक पर। चीन की मुद्रा का नाम क्या है? टका, डॉलर, रुपया या युआन। तो अगर हम बात करते हैं दोस्तों टका की, ये आपका बांग्लादेश की हो गया, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं डॉलर की, आपका डॉलर दोस्तों देखिए यूएसए का है, यानी कि अमेरिका है डॉलर, वहाँ की अमेरिका की करेंसी डॉलर है। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों फिजी, फिजी की भी करेंसी डॉलर है, ठीक है, फिजी। और अगर हम बात करते हैं आपका जमैका, जमैका की भी दोस्तों करेंसी आपकी डॉलर ही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और आपका देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है रुपया, तो हमारा देश यानी कि इंडिया की करेंसी रुपया है। और आपका देखिए दोस्तों इंडोनेशिया की करेंसी आपका रुपया है और श्रीलंका की करेंसी रुपया है, ठीक है। और बचा क्या आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जो चीन की मुद्रा है दोस्तों युआन है। क्या है? युआन, ध्यान में रखिएगा और आपके महत्वपूर्ण है दोस्तों। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों चीन की संसद की बात करते हैं तो इस, आपका पूछा भी आता है, आप पिछले क्वेश्चन पेपर उठा के देखो तो कभी कहीं आपका संसद के बारे में पूछते हैं क्वेश्चन। तो चीन की संसद है दोस्तों नेशनल पीपुल्स कांग्रेस, क्या है? जैसे कि हमारे इंडिया की संसद क्या है? संसद ही है, और ऐसे ही चीन की क्या है आपका नेशनल पीपुल पीपुल्स कांग्रेस। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर डॉलर यानी कि अमेरिका, आपका अगर एग्जामिनर पूछता है दोस्तों, अमेरिका की संसद तो कांग्रेस है, ठीक है। और आपका इंपॉर्टेंट है, जैसे देखिए कनाडा कनाडा की संसद पूछता है तो पार्लियामेंट, ठीक है। और रूस की क्या है? ड्यूमा, ये भी पूछता है एग्जामिनर। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, गोवा की राजधानी कहाँ है? ये देखिए दोस्तों, मैंने कहा नहीं कहा कि राजधानी और कुछ इंपॉर्टेंट इनके ऐसे टॉपिक हैं जो हर बार पूछे जाते हैं। गोवा की राजधानी कहाँ है? पटना, दिल्ली, पणजी या दिसपुर। तो सभी बता देंगे कि गोवा की राजधानी कहाँ है? पणजी है, ठीक है। अगर हम पटना की बात करते हैं दोस्तों, देखिए बिहार की राजधानी पटना है, ठीक है। और दिसपुर की बात करते हैं तो दोस्तों असम की दिसपुर होगी, ठीक है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और हमारा पांचवा क्वेश्चन है, लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? Option number A C R Das Das, option number B Sardar Vallabh Bhai Patel, option number C Khan Abdul Ghaffar Khan, और इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों इसका आंसर। जो लौह पुरुष है दोस्तों, सभी को मालूम होगा, हमारे माननीय सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को जाना जाता है, इनका उपनाम है आपका लौह पुरुष। और अगर हम बात करते हैं एग्जाम की तुलना से कि क्या पूछा जा सकता है अगले क्वेश्चन पेपर में, तो सी आर दास की अगर हम बात करते हैं, चितरंजन दास, इन्हें हम क्या बोलते हैं? देशबंधु। देशबंधु की उपाधि किसे दी गई है? सी आर दास जी को, यानी कि चितरंजन चितरंजन दास जी को। और अगर हम खान अब्दुल गफ्फार खान साहब की बात करते हैं तो इनको हम क्या बोलते हैं? सीमांत गांधी। खान खान अब्दुल गफ्फार खान का उपनाम क्या है? सीमांत गांधी। ये भी आप ध्यान रखिएगा। और खान अब्दुल गफ्फार खान दोस्तों देखिए, पहले ऐसे मतलब विदेशी नागरिक हैं जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया, ठीक है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिरामिड किस देश में है? सूडान, ऑस्ट्रेलिया, मिस्र या कोई नहीं। तो जो दोस्तों देखिए पिरामिड है, पिरामिडों का देश किसे बोलते हैं दोस्तों? मिस्र को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट होगा। और अगर हम बात करते हैं एग्जाम की तुलना से, सूडान की बात करते हैं तो दोस्तों क्या है सूडान? जो दक्षिणी सूडान है दोस्तों, यह दुनिया का सबसे नया अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त करने वाला देश है। दक्षिणी सूडान कौन सा बना? और ये एक सौ तिरानबेवां सदस्य बना है, ठीक है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और अगर हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की, तो आपको मालूम होगा कंगारुओं का देश क्या बोलते हैं ऑस्ट्रेलिया को, उपनाम है इसका। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए दोस्तों, जापान की राजधानी कहाँ है? टोक्यो, ढाका, बीजिंग, दिल, दिल्ली आपका। तो आंख बंद करके टोक्यो, जापान की राजधानी कहाँ है? टोक्यो। ढाका की बात करते हैं, बांग्लादेश की राजधानी कहाँ है? ढाका। और अगर हम बीजिंग की बात करते हैं, बात करते हैं दोस्तों, बीजिंग किसकी राजधानी है? चीन की राजधानी, ठीक है।
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया गेट कहाँ है? तो भैया इंडिया गेट यानी कि दिल्ली। और अगर आपका एग्जाम में पूछता है गेटवे ऑफ इंडिया, ये आपका काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं इंडिया गेट और गेटवे ऑफ इंडिया। अगर इंडिया गेट की बात आती है तो दिल्ली, और गेटवे ऑफ इंडिया की बात आती है तो आपका मुंबई। ठीक है दोस्तों, और अगर हम बात करते हैं चेन्नई में, चेन्नई में ऐसी क्या फेमस चीज़ है? आपका मरीना बीच। मरीना बीच कहाँ है आपका? चेन्नई में। ठीक है, और अगर हम बात करते हैं दोस्तों कलकत्ता की, जो कलकत्ता तो भैया काफ़ी माना जाना शहर है, जैसे कि आपका विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है आपका? कलकत्ता में। सॉल्ट लेक सिटी किसे बोलते हैं? कलकत्ता को। हावड़ा ब्रिज कहाँ पर है? कलकत्ता में। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, काफ़ी बार पूछा भी गया है, भारतीय संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? आपका आंसर होगा कलकत्ता। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहादुर शाह जफर कौन था? सभी को मालूम होगा दोस्तों, अंतिम मुगल सम्राट था। ठीक है, और अगर पहला मुगल सम्राट कौन था दोस्तों? तो आपका वो था बाबर हो गया, सभी को मालूम है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत, आर्कटिक, हिंद महासागर। तो सबसे बड़े की बात आएगी तो प्रशांत, और अगर सबसे छोटे की बात आएगी तो आर्कटिक। ठीक है, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजय दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर, 16 जुलाई, 16 नवंबर और 16 दिसंबर। तो दोस्तों देखिए, अगर हम 10 दिसंबर की बात करते हैं तो मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और अगर हम दिसंबर में अगर बात करते हैं दोस्तों, <clears throat> जो महत्वपूर्ण दिवस हैं आपका, जैसे कि 1 दिसंबर हो गया, एड्स दिवस मनाया जाता है। और अगर हम 4 दिसंबर की बात करते हैं तो भारतीय जल सेना दिवस। ठीक है, और आपका 10 दिसंबर को हो गया आपका मानव मानवाधिकार दिवस, और 16 दिसंबर को हो गया आपका विजय दिवस। ठीक है, कारगिल दिवस यानी कि विजय दिवस आपका 16 दिसंबर। ठीक है, ध्यान रखिएगा, विजय दिवस कब मनाया जाता है आपका? 16 दिसंबर को। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इतना लल्लन टॉप क्वेश्चन है, <clears throat> अमिताभ बच्चन का संबंध किससे है दोस्तों? कोई भी आपका जिसने कभी बुक नहीं खोल रखी है वो भी बता देगा कि किससे इसका संबंध है, फिल्म से है।
और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद का निम्न सदन कौन सा होता है? तो दोस्तों जो निम्न सदन होता है कौन सा होता है? ये आपका होमवर्क है, एच डब्ल्यू है आपका। देखते हैं कितने लोग इसका आंसर देते हैं। और जो लोग आंसर नहीं दे, देते हैं दोस्तों, ये मान लो कि अगर ये आपको नहीं आता है तो आपको बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है, तो इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा ताकि हमें पता चले कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत कब स्वतंत्र हुआ? बताइए दोस्तों इसका क्या बताएँ हम, उन्नीस सौ सैंतालीस में हो रखा है, ठीक है। और अगर हम उन्नीस सौ अड़तालीस की बात करते हैं, उन्नीस सौ अड़तालीस में क्या हो रखा है दोस्तों? आपका उन्नीस सौ अड़तालीस में हो रखा है एनसीसी, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन में क्या हो रखा है आपका? एलआईसी, एलआईसी की स्थापना, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इसको भी। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो कौन थे राष्ट्रपति दोस्तों प्रथम? प्रथम राष्ट्रपति थे राजेंद्र प्रसाद। कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। अगर प्रथम उपराष्ट्रपति की बात करते हैं तो आपका सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और हमारे प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू। और अगर हम जाकिर हुसैन की बात करते हैं तो दोस्तों हमारे प्रथम उपराष्ट्र प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे कौन? जाकिर हुसैन, तीसरे नंबर के थे, ठीक है। कभी नंबरिंग भी पूछता है तो याद रखिएगा कि तीसरे नंबर के थे। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपका यहाँ से साइंस आ गई, ठीक है। विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग क्या है आपका? रतौंधी हो गया, ठीक है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी। और रिकेट्स किसकी कमी से होता है? विटामिन, बताइए दोस्तों, रिकेट्स किसकी कमी से होता है और एनीमिया किससे होता है? ये भी आपका होमवर्क है। कितना इजी क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, जो भी दोस्तों ने किया होगा वो उनका सिलेक्शन तो पक्का है। देखिए सत्रहवां क्वेश्चन है हमारा जी जीएस का, गठिया किस अंग से संबंधित बीमारी है? हड्डी सूजन, त्वचा, मुख, पेट। तो इसका आंसर होगा हड्डी सूजन, ठीक है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो चार होते हैं। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स किससे फैलता है? तो ये फैलता है आपका विषाणु से। किससे फैलता है? विषाणु से। और हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन है शायद हो, नहीं अभी नहीं, आ, हाँ आज तो तीस क्वेश्चन है। एड्स से प्रभावित होने वाला अंग क्या है आपका? एड्स से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है दोस्तों? पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र या प्रतिरक्षा तंत्र। तो आपका आंसर होगा केंद्रीय, सॉरी आपका ऑप्शन नंबर डी इसका राइट होगा, प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक है।
और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा वसा किसके दूध में होती है? गाय, भैंस, ऊँट, बकरी। तो सबसे ज़्यादा जो कोलेस्ट्रॉल होती है वसा भैंस के दूध में होती है दोस्तों, ठीक है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाश का रंग नीला होने का कारण है प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का प्रकीर्ण परावर्तन या अपवर्तन या आंतरिक परावर्तन। बताइए दोस्तों इसका आंसर। जो आकाश का नीला होने का कारण क्या है दोस्तों? प्रकाश का विवर्तन। आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा प्रकाश का परावर्तन। आपका ऑप्शन नंबर होता है दोस्तों सी अपवर्तन या आपका आंतरिक परावर्तन। तो क्या होता है दोस्तों, क्या कारण होता है दोस्तों? तो इसका आंसर होता है दोस्तों, देखिए वैसे तो अगर हम, अगर आपका ऑप्शन में होता है दोस्तों प्रकीर्णन की बात आती है तो प्रकीर्णन होता है, तो अगर अभी यहाँ पर है प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का अपवर्तन या पूर्णांतरिक परावर्तन, तो ये होगा आपका ऑप्शन नंबर <clears throat> डी यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ठीक है, क्या होगा? पूर्ण आंतरिक परावर्तन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली पालन किससे संबंधित है? पीसीकल्चर, एपीकल्चर, सेरीकल्चर या फ्लोरिकल्चर। तो इसका आंसर होगा आपका PC culture, option number A इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखिए, बर्फ का गलनांक होता है, क्या आपका क्वेश्चन क्या है दोस्तों? बर्फ का गलनांक होता है। ऑप्शन नंबर ए चार degree Celsius, B zero degree Celsius, आपका दस डिग्री सेल्सियस या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों देखिए जो आपका बर्फ का गलनांक होता है आपका जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों देखिए, बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है? किससे बना होता है दोस्तों बल्ब का filament? Option number A nichrome, option number B tungsten, option number C तांबा, ऑप्शन नंबर डी आपका मिश्र धातु। तो दोस्तों सभी को पता होगा कि बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है, तो किससे बना होता है दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा आपका टंगस्टन। क्या है? टंगस्टन। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक कौन सा है? तो सभी को मालूम होगा दोस्तों क्या होता है, विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक होता है आपका चांदी, तांबा, लोहा या इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि चांदी आपका राइट आंसर होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों, पक्षियों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑर्निथोलॉजी, सेरिकल्चर, फ्लोरिकल्चर या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो पक्षियों का अध्ययन है वो आपका होता है ऑर्निथोलॉजी। क्या है दोस्तों? ऑर्निथोलॉजी। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए, ओजोन परत किससे बचाती है? किससे बचाते बचाती है दोस्तों? एक्स रेज, वाई रेज या पराबैंगनी रेज। तो सभी को मालूम होगा जो हमारे अल्ट्रामैग्नेटिक किरणें होती हैं यानी कि पराबैंगनी किरणें होती हैं, उनसे बचाती है, ठीक है। और आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध की शुद्धता किससे नाप, नापते हैं? लैक्टोमीटर, बैरोमीटर, हाइग्रोमीटर या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट होगा, लैक्टोमीटर। आपका बैरोमीटर से क्या मापते हैं? भूकंप की तीव्रता, ठीक है। और आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए, इंसुलिन की कमी से होने वाला रोग, एनीमिया, मधुमेह, घेंघा या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों देखिए, जो इंसुलिन है, इंसुलिन की कमी से क्या होता है दोस्तों? मधुमेह रोग होता है, ठीक है। क्या होता है? मधुमेह। तो आज का हमारा सेशन दोस्तों यहीं पर समाप्त होता हुआ। और हमारा क्वेश्चन था आपका, देखिए कौन सा था, मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ इसमें। आपका आकाश का रंग नीला क्या होता है दोस्तों? तो यह होता है आपका किससे होता है? आपका प्रकाश का जो प्रकीर्णन होता है दोस्तों, प्रकीर्णन से होता है, ठीक है ना। किससे होता है? प्रकीर्णन से, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा जो 15 जनवरी 2023 को आर्मी जीडी का क्वेश्चन पेपर है, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए थे। आशा करता हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।